आप अपने तबस्सम टॉकीज को जरूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा अदाब नमशकार सस्रियाकाल दोस्तों मैं हूँ आपकी अपनी तबस्सम और आप देख रहे हैं तबस्सम टॉकीज मिस्टर मंजीत कुमार दाना मेरा नाम काजल है मेरा बाबुज ने मुझे दिल्ली से फोन किया था आप से मिलने के लिए कि भी देख भी देख बिकरार हुस्ता ही दोस्तों मुर्जाया हुआ फूल किसी को अच्छा नहीं लगता बासी मिठाई भी अच्छी नहीं लगती और रेटाइड हीरोईन भी नहीं अच्छी लगती लेकिन आज जिस हीरोईन के मैं बात कर रही हूं वो रेटाइर हो गए थी लगभग आज से 24-25 साल पहले लेकिन आज भी उनके चाहने वालों की कोई कमी नहीं है और वो हैं बेहद हसीन, खुबसूरत और चुलबुली, काजल की रन हाँ दीदी, और मैंने बेखा कि हम सब ने निताल गए हैं और मैं वहां के जील में कश्टी चला रही है जूम जूम जब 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 जूम जब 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 और दीदी मेरी सामने एक सुन्दर सा हैंसम हैंसम लड़का खड़ा हुआ है और गारा है चौदवी का चांदो या पताबो चल गया प्योर का चांदो चल गया 18 अक्तूबर 1958 में पैदा हुई थी काजल के रन मुंबई में एक मिडल क्लास महराश्टियन परिवार में उनका असली और पूरा नाम है सुनीता कुलकर्मी और काजल के रन ये उनका फिल्मी नाम है और ये नाम दिया था उनको मशूर प्रिडूसर डिरेक्टर राइटर नासर हुसेन ने काजल के रन के माबाब के बारे में जादा जानकारी नहीं है लेकिन इतना मालूम है कि फिल्म इंडेस्ट्री से उनका दूर दूर तक कोई तालुक नहीं था काजल के रन अपने माबाब की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके दो छोटे भाई हैं काजल के रन के माबाब चाते थे कि उनकी बेटी खुब पढ़ाई लिखाई करें और डॉक्टर बनें लेकिन अफसोस कैसा नहीं हो सका क्यूंके काजल के रन को तो बच्पन से ही एक्टिंग करने का बहुत ज़्यादा शौक था वो फिल्मों में काम करना चाहती थी और हीरन बना चाहती थी काजल के रन ने अपने फोटोग्राफ किछवाए और अलग-अलग सेकेटरीज को दिये ताकि वो प्रोडूसरों को दिखाएं और उनको काम दिल्वाएं और खुद भी कई बड़े-बड़े प्रोडूसरों से नहीं मुलाकात की उन में से एक थे मश्यूर प्रोडूसर, डिरेक्टर, राइटर नासर हुसैन नासर हुसैन जब काजल के रन से मिले तो बहुत ज़्यादा एंपरेस हुए मुतासिर हुए सूरश शेकल से भी, बात करने के अंदाज से भी और टेलेंट से भी और इसे लिए फॉरन साइन कर लिया अपनी फिल्म के लिए और उस फिल्म का नाम था हम किसी से कम नहीं तुमने मजे शराब पिलाई क्यो? मैंने पाप गिया एर पाप हे, मुझे कुछ हो रहा है अब क्या हो रहा है सब जल रहा है अच्छा हो गया तुमारा जब मेरी बाहो का हो पीच भीटाला तो मेरा क्या है दिल लिए मैं तो हितना जानू हम किसी से कम नहीं, रिलीज हुई और सुपर हिट हो गई और काजल के रन ने ये थाबित कर दिया कि वो किसी से कम नहीं बहुत से बड़े-बड़े प्रोडूसर काजल के रन को साइन करना चाहते थे लेकिन नासर हुषैन ने काजर किरन के साथ एक contract sign किया था जिसमें लिखा था कि तीन साल तक वो बाहर की फिल्में sign नहीं कर सकेंगी लेकिन तीन साल के बार काजर किरन ने कई बड़ी बड़ी फिल्में sign करनी जैसे सुबूत, वार्दात, मांग भरो सजना और हमसे बढ़कर कौन काजल केरन कहती थी कि मैंने अपने दोर के सब बड़े-बड़े हीरोस के साथ काम किया लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा खुशी हुई 1980 में जब मैंने जीतेंद्र के साथ काम किया और उस फिल्म का नाम था मांग भरो सजना हाई इसमें तो लाम अपना है हाँ, इंपजाब नहीं तो क्यार का मज़ा है तल है ये जोडी मूँ आ मैं तेरी अखियों में जाओ मैं तेरी हसीना मेरा दिवाना 1981 में काजिल के रनने एक और फिर्म साइन की और उस फिर्म का नाम था वारदाथ और उनके साथ हीरो थे मितुन चकरवर्ती वारदाथ हिट हो गई मितुन चकरवर्ती को बहुत फाइदा हुआ वो तरक्ते की सीडियां चड़ गए लेकिन अफसोस के काजल के रन को कोई फाइदा नहीं हुआ वारदाथ हिट हो गई लेकिन काजल के रन को उस फिल्म से कोई फाइदा नहीं हुआ बलके नुक्सान हो गया उनको हीरोईन के रोल्स की बजाए साइड हीरोईन के रोल मिलने लगे काजल के रन को इस बात का एसास हो गया कि उनका करियर अब खत्म हो रहा है दम तोड़ रहा है इसलिए उन्होंने फिल्मों में काम करना छोड़ दिया और शादी कर ली उनके पती का नाम है महाजन और वो एनार आई है और नीदर लैंड में रहते है काजल के रन आज माशादला 63 की हो गई है और अपने परिवार के साथ नीदर लैंड में रहती है और बहुत खुश है और मीडिया से दूर रहती है तो दोस्तों ऐसी बाते भी मैं आपके साथ शेयर करती रहूंगी आप देखते रहें तबस्वम टॉकीज करते रहें लाइक शेर और सब्सक्राइब